गुरुवार चाम जैसे ही ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन एवं स्लोट बुकिंग के लिए साइट खुला जैसे ही जमशेदपुर शहर के लोगों ने सारे स्लोट बुक कर लिए जिससे ग्रामीन छेत्रों में रहने वाले लोगों को कोरोना वैक्सीन से वन्चित होना पड़ा महिले से हो चुकी थी यहां दो टीमों का विवाजन किया गया था टीम ऑन टीम टू और एक रिजर्व लिपी थी और टीम वन में जहां पुरुषों को वैक्सिनेशन लगना है यह भी जो पॉजिव हो उसको पोरोना वैक्सिन लगए तो जिसके लिए सबका टेस्टिंग क बारा बजे तक लगबख हम लोग हमारा दिया गया टार्गेट जो था वो 200 था दिया गय गया तार्गेट के अनुसार उसके अनुपात में हम लोग अभी 148 का वास्थिनेशन हो चुका है और आशा करते हैं कि जल्दी हम लोग अपना टार्गेट भी तूरा कर लेंगे और लोग यहां मास्क पहन कर लोगों को यहां हिराइज दिये गही है कि लोग सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग करें मास्क पहने एक दूसरे से दूरी बना कर रखें और कोविट के जितने भी प्रोटोकॉल्स और उसका पालंग देख और शांती तरीके से यहां पे कोविट वाक्सिनेशन का कारे चल रहा है सुचारू तरीके से सारा कारिय हो रहा है ग्रामिन लोग के बीच में और ग्रामिनों के बीच में जावरुकता फैल रही है और फैलने की आवशक्ता है ताकि दूसरी बार जब भूशन हो और जादा लोग जो हैं घ्राम जम्शेदपूर का अद्वी जहां देखा कि खाली है वो लोग बुक कर लिए हैं टोटल टू हंडेट बैनिफीशियरी को आज देना था तो टू हंडेट बुक्त हो चुका है अल्रेडी इसमें पटका के बहुत कम है इसमें बाहर का ही जादे हैं अभी दिरे दिरे लोग शी प्रेटिक से किये हुए थे तो बोले कि हरे घर में सब घर में स्मार्टफोन आ गिया है ठीक है एक गुजूर गादमी को नहीं आता है लेकिन बच्चा लोग जो है वो लोग को तरूर आता होगा उपलोग को खाली इंफोर्मेशन दे देना है कि आप लोग बुक कर लिए लोग तो जैसे इस बार हम सोच के रहे हैं कि जैसे अभी फिर स्लाट खुलेगा स्लाट खुलने से पहले ही हम सब को बोल देंगे कि आप लोग देखते रही है कि कब स्लाट खुल रहा है उसी इंशाफ से आप लोग बुकिंग कर लिए तो एसा देखा जा रहा कि 95% जबश स्वादेश वारी